Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. So we are back again with the Hindu analysis for 1st of June 2024. एक जून 2024 से हम एनालिसिस देखेंगे। एंड अब मैं बोल सकता हूँ कि ये, ये जो Current Affairs रहेगा ये आपका Prelims 2025 के लिए काम आएगा, ठीक है ना। This current मतलब ऐसा नहीं कि ये इसमें से कोई चीज़ आपके अभी काम नहीं आएगी। देखो जो पुरानी चीज़ें हैं वो हर बार हम जानते हैं हिंदू में हम रिवाइज करते हैं डेली का, तो जो लोग इस साल भी Prelims दे रहे हैं वो भी एनालिसिस देखें। बट जो नई चीज़ें होंगी, अगर कोई नई गतिविधि हो रही है तो वो आपका फिर 2025 में काम आएगा। और जैसे आज के न्यूज़ एनालिसिस में हम कोर सेक्टर देखेंगे या कुछ ऐसी चीज़ें देखेंगे जो ऑलरेडी चल रही है काफ़ी दिनों से, तो वो चीज़ और ऑब्वियसली बात है आपका इस साल के भी काम आएगा और नेक्स्ट ईयर के लिए भी काम आएगा। और जो भी Current Affairs है वो मेंस के लिए तो इंपॉर्टेंट रहता ही है, क्योंकि आप जानते हैं कि मेंस का जो पेपर बनता है वो 75% 80% करंट बेस्ड रहता है एंड ओनली 20-25% ही वो स्टैटिक बेस्ड रहता है। स्टार्ट करेंगे आज के एनालिसिस को, शुरू करते हैं सबसे पहले कुछ सवालों के साथ। ये आपको Prelims के लिए थोड़ा मजबूत, थोड़ा प्रैक्टिस करने के काम आएंगे। अ, पहला सवाल है, consider the following statements about golden rice. Golden rice के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it is genetically engineered crop to contain beta carotene pro vitamin A. दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है India became the first Asian country to approve commercial production of the rice variety in 2021। तीसरा कह रहा है it is water intensive and requires special cultivation practices unlike the traditional rice. तो आपको बताना है कि how many statements are correct, कितने स्टेटमेंट सही हैं। बड़ा ही प्यारा सवाल है, अगर आप लोग अटेम्प्ट कर पाए तो। इसका जो करेक्ट आंसर है मैं आपको बता देता हूँ। करेक्ट आंसर है केवल एक स्टेटमेंट सही है इसमें। पहला स्टेटमेंट जो है ये जेनेटिकली इंजीनियर्ड है और बीटा कैरोटीन डाला जाता है प्रो विटामिन ए के रूप में, विटामिन ए की कमी को दूर करने के लिए। दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि फर्स्ट कंट्री जो थी एशिया में वो फिलीपींस थी जिसने अप्रूव किया था, इसके बाद भारत में हुआ था। एंड ये वाटर इंटेंसिव बिल्कुल नहीं होता है जैसे ट्रेडिशनल में होता है। तो ये दू-, दूसरा और तीसरा गलत है, केवल एक ही स्टेटमेंट सही है। दूसरे स्टेटमेंट, दूसरे सवाल पे आते हैं। दूसरा सवाल है Halloween crack. Halloween crack news में रहता है, आपको बताना है कि किससे एसोसिएटेड है। तो, अ, ऑप्शंस आपके सामने हैं, longest crack created in Japan due to plate movement, दूसरा है longest crack in the East African Rift Valley, तीसरा है fault created in Rockies due to the movement of North American plate, and D है रिफ्ट ऑब्जर्व्ड इन अंटार्कटिका। तो this a very good question again, Halloween crack. मैं आपको करेक्ट आंसर बता दूं, इसका आंसर है D, it is a rift observed in Antarctica. वहां पे ब्रेंट आइस शेल्फ है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, देखो, let me write it down. यहाँ पे ये लिख दो, देखो Brunt, B R U N T, Brunt ice शेल्फ है ना, तो ब्रंट आइस शेल्फ में आपको ये हेलोवीन क्रैक दिखेगा वहाँ पे, and it's a crack which has been created, rift which has been created in Antarctica. Crack का मतलब ही रिफ्ट होता है, रिफ्ट का मतलब क्रैक होता है। Uh, Ujani dam, it was recently news. आपको बताना है किस नदी पर है Ujani dam. Options are Bhima, Narmada, uh, Tapi and Godavari. The correct answer for this is, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में चलो बता दो, है ना, उजानी डैम। आप जस्ट सर्च करेंगे ना उजानी डैम तो आपको मिल जाएगा आंसर, इसलिए बहुत ही आसान सवाल है, इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना। I hope you will be able to answer me in the current comment section below. और please do like the video, अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा, है ना, कम से कम सौ डेढ़ सौ लाइक तो दिखे यार, है ना, तो please do that from your end, I hope you will do that. Start करते हैं फ्रंट पेज के एनालिसिस को। पहली जो न्यूज़ है वो है Trump becomes the first former US president to be convicted of felony. Felony क्या होता है? एक्चुअली फेलनी एक सीरियस क्राइम होता है, स्पेशली ये टर्म अमेरिका के पार्लेंस में यूज़ किया जाता है। तो अमेरिका में जैसे हम केस बोलते हैं, इंडिया में क्रिमिनल केस बोलते हैं, तो उसको फेलनी बोला कि भाई आप you are convicted of a criminal case, you are convicted of a felony. Jail term भी होता है, बट हालांकि यूएस प्रेसिडेंट फॉर्मर रह चुका है Donald Trump, तो हो सकता है कि फाइन और प्रोबेशन पे एंड हो जाए, but it is a possibility कि he can be convicted and he can be sent to jail also. But जो नॉर्मल प्रोसीजर होता है उसमें ये देखा जाए गया है कि ओल्ड जो मतलब फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं उनको ऐसा जेल टर्म नहीं दिया जाता है। अब यहाँ पे देखो कुछ टर्म्स मैं आपको बता दूं जो इनके एनालिसिस में आया है। इनका जो क्राइम था वो हश मनी क्राइम बोलते हैं उसको। क्या बोला गया उसको? Hush money crime, H U S H. Hush money मतलब कि चुप रहने के लिए जो पैसे दिए जाते हैं, है ना, हश मनी। हश का मतलब होता है चुप रहना ना, तो चुप रहने के लिए जो पैसे दिए गए, तो अब किसको दिए गए थे? तो आपको पता है कि वहाँ पे एक आई थिंक सेक्स वर्कर थी जिसके साथ Donald Trump के कुछ मतलब कुछ कोई कुछ भी जो चीज़ थी उसको बाहर ना लाने देने के लिए उन्होंने कुछ पैसे दिए, तो हश मनी केस इसलिए बोलते हैं इसको, है ना। And there are nearly thirty four charges, अभी उसमें एक एक करके कन्विक्शन होगा। एंड यहाँ पे जो कुछ और टर्म्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखो ज्यूरी जब आती है अमेरिका में, जो जुरिस्डिक्शन होता है, जो जजमेंट होता है वो ज्यूरी सिस्टम से होता है। आपको पता है कि वहाँ पे कुछ लोग बैठते हैं। हमने अगर आपने कोई लीगल ड्रामा अमेरिका नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, सूट्स देख लीजिए, उसमें जूरी बैठती है। या फिर जो बहुत अच्छा एक ड्रामा है बॉस्टन लीगल्स, बॉस्टन लीगल्स तो बेहतरीन है मतलब, तो उसमें भी आप देख सकते हैं, बहुत प्यारे प्यारे केसेज आते हैं, बहुत प्यारे एथिकल डिलेमास के केसेज आते हैं बॉस्टन लीगल्स में, तो, तो बॉस्टन लीगल आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जूरी में दो तरीके की जूरी होती है अमेरिका में, एक होती है ग्रैंड ज्यूरी और एक होती है आपकी जो जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल ज्यूरी बोलते हैं, ठीक है ना। तो अब देखो क्या होता है कि पहले जैसे ट्रंप के जो का जो केस था, अब ऐसे केस में क्या होता है कि पहले ये डिटरमाइन किया जाता है कि क्या सफिशिएंट एविडेंस है कि इसको ट्रायल के लिए हम लेके आए कि नहीं आए, है ना। तो पहले ट्रायल में लाने के लिए एक ज्यूरी बैठती है कि ये डिसाइड करती है कि इसका ट्रायल होना भी चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उसको हम बोलते हैं ग्रैंड ज्यूरी। और दूसरा, जब एक बार ट्रायल में आ जाता है फिर जो ज्यूरी बैठती है उसको हम ट्रायल ज्यूरी बोलते हैं। फिर वहाँ पे गिल्ट और ये सब डिटरमाइन किया जाता है कि गिल्टी है कि नहीं है, है ना, याद रखिएगा। और यहाँ पे एक पोस्ट होती है डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी की। जैसे हमारे यहाँ प्रोसिक्यूटर होता है ना, प्रोसिक्यूटर होता है जो गवर्नमेंट की तरफ से केस लड़ता है, मतलब कि वो हमेशा कन्विक्ट, कन्विक्ट करने की ही कोशिश करेगा, जैसे यहाँ पे। तो वैसे अमेरिका में डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी होता है जो इलेक्टेड पोस्ट होती है, it's a elected post, directly elected post होती है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी बोलते हैं। तो I hope you got clarity, आपको कुछ समझ में आया होगा। ग्रैंड ज्यूरी और ट्रायल ज्यूरी के बीच में डिफरेंस समझ में आया होगा, डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी का समझ में आया होगा और हश मनी केस समझ में आया होगा। अब यहाँ पे दो न्यूज़ आइटम्स और हैं फ्रंट पेज पे ही जो हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एक, एक तो आपको दिख रहा होगा heat wave claims at least 61 lives, 21 polling officials among those dead. Heat wave already India में बहुत ज़्यादा चल रहा है, आप सबको पता होगा। हीट वेव का मेन हम देख सकते हैं, डेफिनेशन देख सकते हैं from the exam point of view. Indian meteorological department release करता है एक पूरा का पूरा पीडीएफ निकालता है, उसमें उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो मैक्सिमम टेम्परेचर के बेसिस पर डिटरमाइन करते हैं कि हीट वेव है या नहीं है। और मैक्सिमम टेम्परेचर के लिए एक, एक बेंचमार्क टेम्परेचर लिया गया है, जिसमें प्लेन एरियाज के लिए बेंचमार्क टेम्परेचर है 40 डिग्री सेंटीग्रेड्स प्लेन एरियाज के लिए। कोस्टल एरियाज के लिए वही टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड है और हिली एरियाज के लिए टेम्परेचर 30 डिग्री है। मतलब जब 40 डिग्री प्लेन एरिया में, 37 डिग्री कोस्टल एरिया में और 30 डिग्री हिली एरिया में जब ये टेम्परेचर क्रॉस करता है तो हीट वेव शुरुआत की जाती है। अब नॉर्मली जो हीट वेव कंसीडर होती है, क्राइटेरिया होता है, वो ये है कि नॉर्मल हीट वेव मानी जाती है 40 डिग्री सेंटीग्रेड जो प्लेन है या 30 डिग्री, उससे 4.5 से 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर टेम्परेचर बढ़ गया, मतलब 40 डिग्री के ऊपर अगर 4.5 डिग्री से लेकर के 6.4 डिग्री तक बढ़ गया तो वो बोलती है हीट वेव। और अगर 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा हो गया तो वो कहलाएगी सीवियर हीट वेव, ठीक है ना। तो 4.5 टू 6.4 तक अगर जाता है तो वो है हीट वेव। अगर 6.4 डिग्री सेंटीग्रेड से भी बढ़ गया 40 डिग्री के ऊपर, मतलब 46.4 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर चला गया तो वो सीवियर हीट वेव कहलाएगी। तो I hope you got clarity regarding this as well. तीसरे न्यूज आर्टिकल में आते हैं, manufacturing sectors growth lifts GDP to 8.2%। तो अब हमारी जो इंडिया की Real GDP जो 24, फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए एस्टिमेट की गई है, so it is much faster than जो सोचा गया था, क्योंकि जो एनएसओ के एस्टिमेट्स थे रिवाइज्ड, उसमें भी हमने देखा था कि 7.3% का उन्होंने बोला था नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है, but it has gone to 8.2%। The credit goes to the manufacturing sector of India. अब यहाँ पे जीडीपी की बात चल रही है तो दो यहाँ पे टर्म्स इस आर्टिकल में मिलेंगे आपको, एक है Nominal GDP और एक है Real GDP, ठीक है ना। तो क्या होता है, जैसे देखो Nominal GDP जो होती है ना, उसमें मेन चीज़ याद रखना है कि Nominal GDP जो होती है वो आपके करंट प्राइजेस के बेसिस पे होती है। मतलब कि आपने सपोज करो 10 आइटम आपने रखे, एक का प्राइस चल रहा है 2 रुपये, एक का प्राइस चल रहा है 3 रुपये, एक का प्राइस चल रहा है 4 रुपये, तो जितना आपने प्रोड्यूस किया होगा उसके मल्टीप्लाइड में 2 3 4 जो करंट प्राइजेस चल रहे हैं प्रोडक्ट्स के, वो वहाँ से हम निकालेंगे तो Nominal GDP निकलेगा। और अगर हम बेस ईयर के प्राइस से, जैसे कि मान लो 2012 बेस ईयर था, तो 2012 बेस ईयर के प्राइस से अगर हम निकालते हैं इन्हीं प्रोडक्ट्स के वैल्यू, मतलब अभी क्या प्राइस चल रहा है वो हम ना ध्यान दें, बेस ईयर के प्राइस से अगर हम निकालें उनकी टोटल वैल्यूएशन, तो वो कहलाती है Real GDP. तो इसका मतलब क्या होता है कि Real GDP जो होती है वो महंगाई के लिए एडजस्टेड वैल्यू निकालती है, ठीक है ना। तो महंगाई से जब अपन एडजस्ट करके निकालते हैं ना, अब देखो बड़ा कौन सा आएगा, 10 साल पहले की प्राइसेस बड़ी आएंगी कि आज की प्राइसेस? तो ऑब्वियस सी बात है आज की प्राइसेस बड़ी आएंगी, इसलिए Nominal GDP हमेशा बड़ा होता है Real GDP से, ठीक है ना। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रख सकते हैं कि जो Nominal GDP की वैल्यू आती है ना वो ग्रेटर देन होती है Real GDP, ठीक है ना। और इसका फॉर्मूला भी आप इसी के बेसिस पे याद रख सकते हैं कि चूंकि ये बड़ा है तो याद रखिएगा ये क्या होता है, this let me draw it, okay. तो Nominal GDP जो होता है इक्वल्स टू होता है GDP deflator, GDP deflator into real GDP, ठीक है ना। तो Real GDP में जब हम कोई चीज़ मल्टीप्लाई करेंगे तब हमको Nominal GDP मिलेगा, मतलब Nominal GDP बड़ा हो गया ना, जीडीपी डिफ्लेटर की वैल्यू 1 से ज़्यादा होती है, तो बस सिंपल समझ में आ गया आपको कि Nominal GDP बड़ा होगा Real GDP से, और जीडीपी डिफ्लेटर का अगर हमको फॉर्मूला चाहिए तो नॉमिनल अपॉन रियल होता है। तो nominal GDP upon real GDP अगर अपन कर देंगे तो जीडीपी डिफ्लेटर की वैल्यू मिल जाएगी, मतलब कि आ, हमको इन्फ्लेशन का कांस्टेंट भी पता चल जाएगा। तो I hope you got clarity regarding these three facts. ये ग्राफ अगर आप देख पाएँ जीडीपी जो किस तरीके से 14-15 से अभी तक बढ़ा है, तो अगर हम देखें तो वी शेप्ड आपको दिख रहा है। एक तो आपको कोविड के टाइम पे डाउनफॉल दिख रहा होगा 20-21 के में, और 20-21 के बाद आपको रिकवरी दिख रही है, तो इसको वी शेप्ड रिकवरी बोलते हैं। तो ग्राफ भी हमारा ऐसा ही है। यूपीएससी अगर आपको कंफ्यूज करने के लिए बोले कि जीडीपी हमारी जो कांस्टेंट प्राइजेस, मार्केट प्राइजेस पे हमने देखा है कि कॉन्स्टेंटली बढ़ी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं, कॉन्स्टेंटली नहीं बढ़ रही है, बढ़ घट रही है, है ना। तो ग्राफ को स्टडी करना और उसको यूज़ करना सीखें थोड़ा कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, तो उसके लिए भी तैयार रहें, ठीक है। I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। You can move ahead with me. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि है railways to construct canopy bridges across tracks in Assam gibbon habitat. तो यहाँ पे आप आ, <clears throat> एक एप की बात करते हैं, the only ape species to be found in India. ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि which is the only only ape species, ape की कौन सी एकमात्र स्पीशीज है जो इंडिया में पाई जाती है, तो it is the hoolock gibbon, ठीक है ना, याद रखिएगा इसका नाम क्या है, Hoolock Gibbon. और यहाँ पे बेसिकली ये Hoolock Gibbon की इंपॉर्टेंट सेंचुरी भी है जो कि आपके आसाम जोरहट में आती है, जिसको बोलते हैं Hollongapar Gibbon sanctuary. Hollongapar Gibbon sanctuary बोलते हैं। और ये कहाँ पर आपका जोरहट डिस्ट्रिक्ट में आता है आसाम में। And it is one of the 20 species of apes on earth and it is the only species to be found in India, ठीक है ना। Hoolock Gibbon जो है एप्स की लगभग 20 स्पीशीज हैं अर्थ में, लेकिन Hoolock Gibbon एकमात्र स्पीशीज है जो इंडिया में पाई जाती है। And the gibbon is no the gibbon is known for its vocalization and it spends much of its time in the upper canopy of the tall trees, ठीक है ना। ये जो होलोंग या Hoolock Gibbon है ये मोस्टली अपना टाइम ऊपर की कैनोपी में ही बिताते हैं। आ, देखो यहाँ पे इसका साइंटिफिक नेम भी लिखा है, डिप्टेरोकार्पस मैक्रोकार्पस, है ना। एंड होलोंग स्पीशीज बोल रहे हैं इसको, Hoolock Gibbon याद रखिए। होलोंगापार सेंचुरी याद रखना आसाम में। अब देखो क्या करें रेलवेज में क्या हो रहा है कि ऑब्वियसली बात है जब रेलवे लाइन जाएगी तो कई बार ये गिबन्स जो हैं अपने उसमें मतलब आ, उसकी चपेट में आ जाते हैं और इनके लिए नुकसानदायक होता है। तो अब कैनोपी ब्रिजेस बनाए जा रहे हैं। कैनोपी ब्रिजेस का मतलब क्या होता है कि ऊपर पेड़ की जो टॉप मोस्ट कैनोपी मतलब होता है टॉप मोस्ट पार्ट, वहाँ से फिर उसके ऊपर एक ब्रिज टाइप का स्ट्रक्चर मतलब स्ट्रक्चर बनाएंगे ताकि जो ये जो एप्स हैं, ये जो Hoolock Gibbon हैं, ये चूंकि कैनोपी में ही रहते हैं तो ये उसी ट्रैक्स के माध्यम से ट्रेवल कर लें और इनको नीचे आने की ज़रूरत ही ना पड़े और या फिर उसकी चपेट से बाहर रहें, है ना, जो रेलवे लाइन है उस सबसे। तो that is a thing which is there, यही यही सोचा गया है। वैसे ये आर्बोरियल होते हैं, मतलब कि पेड़ में ही ज़्यादातर अपना टाइम बिताते हैं gibbons. They are the smallest and fastest of all the apes, याद रखिएगा। एंड ओरिजिनली ये इनका जो पाए जाते हैं आपके चाइना में पाए जाते हैं प्रिमिटिवली और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाए जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाए जाते हैं, याद रखिएगा ना। एंड आयुसिन स्टेटस अगर हम बात करें तो दो स्पीशीज हैं गिबन, ये Hoolock Gibbon की भी दो स्पीशीज हैं, एक है वेस्टर्न Hoolock Gibbon, एक है ईस्टर्न Hoolock Gibbon. तो वेस्टर्न Hoolock Gibbon एंडेंजर्ड है और ईस्टर्न Hoolock Gibbon जो है वो गिबन जो है वो वल्नरेबल है। तो डब्ल्यू वाले का ई है और ई वाले का वी है, तो ये याद रखना उल्टा उल्टा केस चल रहा है कि वेस्टर्न वाले का एंडेंजर्ड है और ईस्टर्न वाले का वल्नरेबल है, ठीक है ना। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में आती है दोनों स्पीशीज, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप ये भी याद रख सकते हैं। ओवरऑल वर्ल्ड में 20 से ज़्यादा स्पीशीज़ हैं एप्स की, लेकिन Hoolock gibbon is the only to be found in India. And इसका जो मैंने आपको प्रिमिटिव एरिया बताया, बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना, ये स्पीशीज़ यहाँ यहाँ पाई जाती हैं। तो I hope you got clarity regarding that as well, ठीक है ना। आगे मूव कर सकते हैं जहाँ पे आप देखेंगे Editorial पार्ट में। तो पहला मैं आपको नाम से बता दूँ, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। Heat baked Chennai can set an example for India, तो यहाँ पे अब हीट के ऊपर है, बिल्कुल हमको नहीं पढ़ना।
एक बस इसमें टी एक टर्म याद रखना, Urban Heat Island जो लिखा हुआ है। Urban Heat Island एक्चुअली में ज्योग्राफी में क्वेश्चन पूछ लेता है, कई बार यूपीएससी में पूछ लेता है। आ, तो Urban Heat Island क्या होते हैं बेसिकली, जो आपके जो एरिया सिटीज़ वाले एरिया है, सिटी वाले एरिया में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है? इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि आपका जो एरिया है वहाँ पे एक तो पेड़ पौधे कम मिलते हैं सिटी में, ठीक है। इसके अलावा जो स्ट्रक्चर्स हैं कॉन्क्रीट के स्ट्रक्चर्स हैं एंड टारमैक रोड्स हैं, मतलब कि उसमें तार यूज़ होता है और कॉन्क्रीटेड रोड्स आजकल तो यूज़ होने लगे हैं। तो ये रोड जो है कॉन्क्रीट के जो स्ट्रक्चर्स जो हैं ये हीट को अपने अंदर फंसा लेते हैं, ये ट्रैप कर लेते हैं and they retain the heat which stays trapped inside the urban bubble along with the air pollutants. और उसमें एयर पॉल्यूटेंट्स भी आ जाते हैं तो वो और ज़्यादा टेम्परेचर को राइज करते हैं। तो अगर आप देखें ये रीज़न है। Then lack of green spaces are there, है ना। तो और एसी बहुत चल रहा है, एसी से भी हीट निकल रही है, मशीनरीज जो चल रही है उनसे चल रही है। तो इस कारण से जो हमारी सिटीज़ बन गई हैं वो Urban Heat Islands बन गई हैं। अर्बन डोम भी बोलते हैं, हीट डोम भी बोलते हैं इसको। तो ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है ये। I hope you got clarity regarding that as well, आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। दूसरा Editorial जो है वो Splash Back है। अब प्राइवेट रॉकेट फ्लाइट्स के ऊपर यहाँ पे तारीफ की गई है। तो यहाँ पे Agnikul Cosmos, याद रखिएगा कि स्टार्टअप है जिसका नाम है Agnikul Cosmos, उसने सक्सेसफुली कंडक्ट किया है first test flight of its rocket Agnibaan, which is, uh, which was there in a mission called sub orbital tech demonstrator, SORTED बोलते हैं। अग्निबान नाम का एक इन्होंने रॉकेट, प्राइवेट रॉकेट इंडिया में छोड़ा है जिसका नाम है अग्निबान, और ये स्टार्टअप का नाम है Agnikul Cosmos. इनकी ट्रेनिंग इसरो ने ही करवाई थी। अग्निबान याद रखिएगा दो स्टेज का है, it is two stage and both stages are powered by a, by bespoke semi cryogenic engine. तो सेमी क्रायोजेनिक इंजन से ये पावर किया गया है दोनों स्टेजेस को, याद रखिएगा। I hope you got clarity. यहाँ पे ओवरऑल जो आर्टिकल लिखा गया है वो ये लिखा गया है कि, अ, जो इसरो है उनको ऐसे स्टार्टअप से सीखने का मौका मिलता है और इसरो से इन स्टार्टअप्स को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। एंड वो चीज़ चलते रहना चाहिए, किसी भी ब्यूरोक्रेटिक फ्रेमवर्क या ब्यूरोक्रेटिक हर्डल में फंस के ऐसा ना हो कि जो नॉलेज शेयरिंग है वो खत्म हो जाए। अमेरिका से अगर हमको कुछ सीखना है, स्पेसएक्स से हमको कुछ सीखना है, तो यही कि प्राइवेट का एंटिटीज़ का भी बहुत बड़ा रोल है, specially in the space and defence sector. तो वो हमको फुल्ली यूटिलाइज करने की ज़रूरत है। इसके अलावा यहाँ पे ऑथर ने इसरो के लिए कहा है कि इन्होंने डेवलप किया एक इंजन नोजल डेवलप किया है जो कि बनाया जाएगा कार्बन, अ, कार्बन कंपोजिट से, and it will replace the Colombian alloy nozzles, है ना। तो कोलंबिया से हम एलॉय नोजल्स जो लाते हैं उनको रिप्लेस करेगा, कार्बन कार्बन कंपोजिट से ये बना है। तो ये, ये के भी हमारा डेवलपमेंट है और that is what makes, uh, this knowledge sharing a very good thing. तो I hope you got clarity regarding that as well, आपको ये भी समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me.
यहाँ पर एक है brewing conflict over a sacred flower. तो ये जो आर्टिकल है इसमें आपको दिख रहा होगा कि गोदावरी वैली ऑफ आंध्र प्रदेश में एक ट्राइब का नाम मेंशन्ड है। उस ट्राइब का नाम क्या है? Koya Tribe, ठीक है ना, याद रखिएगा the name of the tribe is the Koya tribe. Godavari valley of Andhra Pradesh में ये Koya Tribe रहती है। अभी रिसेंटली एक क्राइसिस सिचुएशन में आ गई है because of the raids by special enforcement bureau. एक वहाँ पे एक न्यूली क्रिएटेड पुलिस विंग है, स्पेशल इन्फोर्समेंट ब्यूरो बोलते हैं, newly created police wing there. And इन्होंने थ्रेटन किया है कि इनका जो महुआ लिकर कंजम्पशन होता है, महुआ से ये वो बनाते हैं, ठीक है ना, क्या बनाते हैं, शराब बनाते हैं, लिकर बनाते हैं। तो that is what is important. I hope you got clarity regarding that, ये आप याद रखिएगा। And Godavari valley of Andhra Pradesh याद रखिएगा, ट्राइब का नाम क्या है, the Koya tribe, the tribe is the Koya tribe, तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। ट्राइब का नाम पूछा जा सकता है और कहाँ पर है ये पूछा जा सकता है। I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं, अगला आर्टिकल है India eyes Mongolia for key minerals to bypass China route. याद रखिएगा यहाँ पे अब इंडिया जो है वो मंगोलिया की मदद से अपने कुछ की मिनरल्स को लेना चाहती है, जैसे कि इंपॉर्टेंट है coking coal. First is the coking coal, second is the copper. तो कॉपर और कोकिंग कोल को लेना चाहते हैं। तो कॉपर वैसे uh, हड़प्पा के टाइम में भी हमने पढ़ा था, याद है वो क्षेत्रीय माइंस हैं राजस्थान की, क्षेत्रीय माइंस जहाँ से हम वो लाते थे, है ना। तो थोड़ा थोड़ा ऐसे कोरिलेट भी किया करिए। एंड इंडिया जो है कोकिंग कोल के लिए डिपेंडेंट है ऑस्ट्रेलिया, यूएस और रशिया पे। याद रखिएगा India is dependent upon Australia, ये आपका यूएस एंड रशिया, है ना, यहाँ पे डिपेंडेंट है। अब यहाँ पे मंगोलिया से वो लाना चाहते हैं, मंगोलिया से, और चाइना को भी बाईपास करने का मौका मिल जाएगा। मंगोलिया का बॉर्डर अगर आपसे कोई पूछे तो दो बॉर्डर हैं, याद रखिएगा, रशिया से है और चाइना से है, रशिया से है और चाइना से, रशिया नॉर्थ में है और चाइना साउथ में है, ठीक है। आ, यहाँ पे हम अगर और देखें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ कोकिंग कोल के बारे में, तो मैं आपको बता दूं कोकिंग जो होती है एक प्रोसेस होती है। कोकिंग कौन सी प्रोसेस है? जब आप कोल को हीट करते हो in the absence of oxygen, याद रखिएगा एयरलेस इन्वायरमेंट में या एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में जब आप हीट करते हो आप कोल को, तो ये टेम्परेचर लगभग 1000 से 2000 डिग्री के बीच में अचीव होता है। ये प्रोसेस क्या करती है, वोलेटाइल कंपोनेंट्स को हटा देती है कोल से, और उसके बाद केवल एक हार्ड ग्रे पोरस मटेरियल बनता है जिसको हम बोलते हैं कोक, याद रखिएगा, ठीक है ना। उसमें बहुत ज़्यादा कार्बन कंटेंट होता है, एक हार्ड ग्रे पोरस मटेरियल बचता है। तो कोकिंग कौन सी प्रोसेस हो गई? Heating the coal in the absence of oxygen, heating the coal in the absence of oxygen. तो ये बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे होती है, 1000 से 2000 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में, वोलेटाइल कंपोनेंट्स को हटा देती है। कोक जो है एक अपने आप में फ्यूल सोर्स है, जो कि हमने देखा which is derived from coking coal, है ना, कोकिंग कोल से हम कोक डिराइव करते हैं, ठीक है।
And it is mainly used for steel industry. Coke का यूज होता है स्टील इंडस्ट्री में, है ना। कोकिंग कोल मतलब कि जिससे कोक डिराइव हो जाए, कोकिंग कोल वो कोल है जिससे कोक बन जाए, है ना, याद रखिएगा। और कोक का इस्तेमाल फिर हम स्टील इंडस्ट्री में करते हैं, ब्लास्ट फर्नेसेस में करते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में, फ्यूल के रूप में, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। I hope you got clarity regarding that as well, है ना। यहाँ पर देखो लिख रहा है एक फाइजर ड्रग, फाइजर की एक ड्रग जो कि rare form of lung cancer के लिए यूज होती है। तो यहाँ बस नाम देख लीजिए, लोरलैटिनिब, याद रखिएगा lorlatinib, which is there already available under the name Lorbrena, Lorbrena के नाम से मिलती है ऑलरेडी यूएस में। लोरलाटिनिब याद रखिएगा, this is a drug which is used for the lung cancer. तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये नाम तो इंपॉर्टेंट ही है, याद रखिएगा। अच्छा, यहाँ आपको दो चिड़िया दिख रही होंगी, दोनों कुछ ना कुछ गाना गा रही हैं आपस में। तो एक्चुअली ये खेल है जो कि तालिबान में इस समय बहुत फेमस है, अफगानिस्तान में बहुत फेमस है। इसका नाम होता है आपका आ, क्या बोलते हैं इसको, बर्ड सॉन्ग बोलते हैं ना, हाँ, बर्ड सॉन्ग ड्यूअल, याद रखिएगा। ये देखो लिखा हुआ है, इसको याद रख लो, बर्ड सॉन्ग ड्यूअल। अगर आपसे पूछे कि कौन सी अभी रिसेंटली कंट्री जहाँ पे बहुत ज़्यादा ये प्रचलित हो चुका है, तो ये अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है बर्ड सॉन्ग ड्यूअल। इसमें दो चिड़िया रहती हैं, एक रेफरी रहता है, चिड़िया आपस में एक दूसरे के सामने गाना गाना, लटके झटके मारना, ये सब शुरू कर देती हैं, और जो पहले रुक जाता है वो हार जाता है, ठीक है ना। बस इसमें सिंपल रूल ये है कि जो पहले रुकेगा वो हार जाएगा। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी। I hope you got clarity regarding that, आपको समझ में आ गया होगा। Battered and empty the Myanmar town shows price of victory against the junta. तो यहाँ पे आपको वैसे तो पता होगा कि जो म्यांमार का रीजन है उसमें पूरा मिलिट्री जनता ने किस तरह से कैप्चर कर लिया था। अब वहाँ पे एक एथनिक आर्मी भी है जो वहाँ की लोकलाइज्ड आर्मी, जिसको हम बोलते हैं अराकन आर्मी बोलते हैं, ठीक है ना। फर्दर तो उसके फाइटर्स जो थे वो टेक बैक कर रहे हैं, मतलब कि चीज़ों को वापस ले रहे हैं मिलिट्री जनता के हाथ से। तो अभी रिसेंटली एक टाउन है पोक्तो, या देख, देख लो आपको लिखा होगा वेस्टर्न म्यांमार का एक टाउन है पोक्तो। देखो this is written here, I will show it. यहाँ पे आप इसको मार्क कर लीजिए, इसके स्पेलिंग देख लीजिए। क्या होता है जब मैं लोकेशन टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना, तो इसमें इसी तरीके की सिटीज़ यूज़ करता है यूपीएससी। तो पोक्तो अगर आपसे कोई पूछे तो इट इज़ इन म्यांमार। और यहाँ पर जो है अराकन आर्मी ने कैप्चर बैक कर लिया है मिलिट्री जुंटा से, बट ऑथर ने वही कहा है कि इसकी जो कीमत चुकानी पड़ी वो ये चुकानी पड़ी कि वहाँ के सारे रेसिडेंट वहाँ से भाग गए और वो बिल्कुल खाली बंजर ईंट पत्थर का घर वो दिख रहा है, है ना। वो बोलता है ना पंचायत में, तो वही वाले सीन चल रहे हैं। I hope you got clarity regarding that as well, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट है तो। तो that is it for the day. I hope you like our video. Please like and subscribe, keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.